एक भविष्य के लिए ध्यान की शक्ति का उपयोग करें। अपने लक्ष्यों और सपनों को स्पष्ट रूप से दृश्य में देखें। इस मानसिक पुनरावलोकन से आप उस चीज़ पर ध्यान केंद्रित करते हैं, जिसे आप चाहते हैं, और इसे हासिल करने की संभावनाएँ बढ़ाते हैं। दो, सकारात्मक आशीर्वादों के साथ पुनर्प्रोग्राम करें। आत्मसंदेह का सामना सकारात्मक आशीर्वादों के साथ करें। शक्तिशाली कथनों को नियमित रूप से दोहराने से आपका आत्मविश्वास बढ़ता है और सफलता को आकर्षित करता है। तीन, क्रिया लें, सिर्फ इच्छा न करें। सफलता सकारात्मक सोच और नियमित क्रियाओं के संयोजन से आती है। चीजों का होने का इंतजार न करें, अपने लक्ष्यों की ओर निरंतर कदम बढ़ाएँ। चार, विकासात्मक मानसिकता को स्वीकार करें। अपनी सीखने और सुधारने की क्षमता में विश्वास करें। चुनौतियों को बढ़ने का मौका और विफलताओं को सफलता के पथ पत्थरों के रूप में देखें। पाँच, एक जीतने वाली सुबह की आदत विकसित करें। एक सकारात्मक और प्रेरणादायक गतिविधियों के साथ अपने दिन की शुरुआत करें, जो एक उत्पादक और सफल दिन के लिए माहौल निर्धारित करती है। छह, आकर्षण का कानून, कोई जादूगरी नहीं। पुस्तक शायद आकर्षण के कानून पर चर्चा करती है, लेकिन याद रखें कि यह एक निष्क्रिय रणनीति नहीं है। यह आपके विचारों और क्रियाओं को अपने लक्ष्यों के साथ संरेखित करने के बारे में है। सात, आत्मदेखभाल को प्राथमिकता दें। अपने आप की देखभाल शारीरिक, मानसिक और भावनात्मक रूप से निष्क्रिय है, जो एक सकारात्मक मानसिकता और अपने लक्ष्य हासिल करने के लिए आवश्यक ऊर्जा की देखरेख करने के लिए महत्वपूर्ण है।